हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ योगेश। कैसे हैं आप लोग? अभी हम लोग पूना में है। मेरे पीछे एक कात्रज टनल है नया। तो हम लोग यहाँ से पूना से भोर जा रहे हैं। भोर से आगे 10-12 किलोमीटर एक आपटी करके गांव है, वहाँ पर ज़बरदस्त ऐसा नॉनवेज ढाबा है। तो वो वहाँ पे हम लोग अनलिमिटेड चिकन थाली एंजॉय करने वाले हैं। उसके लिए हम लोग पूना से भोर जा रहे हैं। तो अभी मेरे साथ दो मेंबर है, आपको इंट्रोड्यूस कराता हूँ उनके साथ। हाय करा।
हाय हाय।
अभी ये मेरा भाई है जयवंत और ये मेरा दोस्त है संतोष। देखते हैं कैसा एक्सपीरियंस आता है। और वहाँ पे खास बात क्या है कि ज़बरदस्त ऐसी सीनरी है। ठीक है, तो हम हमारा भी जर्नी स्टार्ट करते हैं। दोस्तों देखो, ये सिर्फ पेड़ दिखाने के लिए हम लोग कार से उतरे हैं। क्या मस्त पेड़ है, देखिए इसका फूलों का कलर देखिए कितना मस्त लग रहा है। <laughs> अरे काय पाडतोय का? <laughs> नाही ना, ते सर्व सर्व हे होणार, डिस्ट्रॉय होणार सगळं ते। संतोष, अरे पडलं। <laughs>
पडलं पण ते हे झालं.
शपथ, क्या लग रहा है, एकदम मस्त जबरदस्त है ना, एक नंबर संतोष। अभी ये देखो, ये अलग प्रकार का फूल है। अभी एक गिरा, अभी ये पेड़ दिखाता हूँ मैं।
हे उंच आहे, याला नाही।
हाँ उनसे ना है। अभी हम लोग नेकलेस पॉइंट की तरफ जा रहे हैं, आपको दिखाता हूँ मैं। नेकलेस पॉइंट फेमस है भोर में। क्या गजब नज़ारा है, आपको दिखाता हूँ ठीक से। देखो पूरा नेकलेस स्ट्रक्चर है।
मस्त है।
क्या मस्त लग रहा है। ये देखिए भाटघर डैम, यहाँ से ही भोर को पीने का पानी सप्लाई होता है। अभी हम लोगों ने भोर में एंट्री मारा है। लेफ्ट ना, लेफ्ट ना, लेफ्ट। ये भोर का एसटी स्टैंड है। अभी ये छत्रपति शिवाजी महाराज का पुतला देखिए, बहुत ही मस्त ऐसा है, शान से खड़ा है। पूरा टर्न वाला रोड है, पूरे सब जगह पे टर्न ही है। देखो देखो अभी ये बोर्ड देखो, महाड़ 66 है, आपटी 5 किलोमीटर है। अरे ये देखिए पेड़ क्या मस्त लग रहा है, जैसा लग रहा है कोकण में आए हैं। कोकण ही मतलब यहाँ से चालू होता है, बराबर ना।
ये वो
अभी नजदीक आया है हमारा डेस्टिनेशन।
कोकण का माहौल चालू हो गया।
हाँ ये देखो, अभी ये पेड़ देखो,
ताजी थंड ताडी आहे इकडे।
ये एरिया देखिए, आपको समझ में आएगा। दोस्तों देखिए क्या ब्यूटीफुल सीन है। अभी ये देखिए, ये फूलों का पेड़ है, बहुत ही वाइट ऐसे मस्त फूल है। अभी ये नीचे देखिए नज़ारा एकदम मस्त। दोस्तों आपको वो अच्छा सीन दिखाने के लिए हम लोग कार से उतरे थे।
सीन भी लिए और थोड़ी बहुत फूल भी लिए।
<laughs> फूल भी लिए। <laughs> ये आपटी गांव है। अभी आपटी गांव से एक ही मिनट पे एक वो जो ढाबा है वो है। इथून राईट मारायचं आहे संतोष, तुला माहिती है ना। अभी ये देखो, ये होटल श्री दुर्गा माता, यहाँ पे हम लोग आए हैं। यही हमारा मेन डेस्टिनेशन है। अरे वाह, क्या मस्त लग रहा है।
सगळे इकडे आलेत का? सगळे तिकडे आलेत का?
हाँ मग काय घालो पुढे तिकडे ह्याच्या पुढे। अभी हम लोग ये जो दुर्गा माता होटल है, जो भी होटल है, ढाबा है, अपने को टेस्टी खाने से मतलब है, यहाँ पर आए हैं। ये देखिए ये पीछे, अभी ये देखिए अंदर भीड़ देखिए। <laughs> जावे वरती चल।
नहीं देखो कैसे
अरे वाह, ये देखो, ये इतनी गाड़ी आई है दूर दूर से। मुझे तो थोड़ी देर पहले वाशी की भी गाड़ी दिखी। अभी ये देखो, ये ऊपर से क्या मस्त सीन है।
गाड्या पण दाखवून।
अभी ये देखिए, ये मूंगफली का खेती है नीचे।
हाय दोस्तों, अभी हम थोड़ा घूमने के लिए आए क्योंकि हमने देखा होटल में जाके तो अभी बहुत ही भीड़ है, तो हमको थोड़ा वेट करने के लिए बोला है। अभी हम होटल में वेट करने से अच्छा है बोला इधर की सीनरी देखते हैं, तो यहाँ आके देखते हैं तो इतना बड़ा और इतना अच्छा सीनरी है, तो आप भी खुश हो जाएंगे। सीनरी
और देखो ना पीछे वो आम का पेड़ है, बहुत ही ज़्यादा फूल आए हैं उसको। सब जगह पे मतलब ज़्यादा ही फूल है आम के पेड़ को। अभी इधर गाय वगैरह है, आपको दिखाते हैं हम लोग जाके। ये देखो, ये गाय, दो गाय है।
रेंज जास्त आहे त्यांची।
अभी ये चारा खा रही है मस्त। अरे थोड़ा बचना पड़ेगा भाई। <laughs> वो भी देख रहे इधर। <laughs> अरे ये तो ये है मूंगफली का खेत है, मस्त। उधर वो आजी भाई कुछ बैठी है, खा रहे लगता है, कुछ खाना खा रहे दोपहर का, ऐसा लग रहा है मुझे, बराबर ना?
कसले झाड आहे रे?
अरे अरे ये तो राईच है ना ते, तुझे देखा तो ये जाना सनम वाला।
राई आहे का? हाँ,
<laughs> है ना।
सही सही, बरोबर आहे।
वो आगे देखते चल उधर।
प्यार होता है।
I think इधर प्याज है या लहसुन है पता नहीं, दोनों में से एक तो है 100%। दोस्तों ये देखिए अभी ये चूल्हा, उसके ऊपर ज्वार की रोटियां बन रही है। वहाँ पर वो बाजरा की रोटी बन रही है। पूरा नेचुरल पद्धति से यहाँ पे खाना बनता है चूल्हा के ऊपर, है ना। ठीक है ते हाँ वो चावल है वहाँ पे। अरे भाई ला रहा है, अरे ला रहा है, हमारा है ना भाई। <laughs> इतना वेट किया इस प्लेट के लिए हम लोगों ने। तो देखो ये अभी फाइनली इतना वेट करने के बाद हमारे टेबल पे ये चिकन थाली आई है। आपको दिखाता हूँ अभी इसमें। ये देखिए ये अभी सूखा चिकन है, ये ग्रेवी है और ये आलनी पानी बोलते हैं इसको। इसमें थोड़ा भी तीखा नहीं रहता है, छोटे बच्चे के लिए ये अच्छा है। आपके साथ कोई छोटा बच्चा रहेगा जो तीखा खाता नहीं है उसके लिए यूज़फुल है। प्लस कभी आपका ये आपको तीखा लगा तो आप ये मिक्स करके उसको थोड़ा कम तीखा बना सकते हैं और एंजॉय कर सकते हैं। पूरा पूरा 1 घंटा वेट किया है। अभी क्या करेंगे, भीड़ ही उतनी है, टेस्ट है इसलिए तो भीड़ है ना यहाँ पे। कैसा टेस्ट लग रहा है?
एकदम बढ़िया, बहुत ही अच्छा।
ज़बरदस्त टेस्टी है खाना। दोस्तों ये सूखा चिकन तो इतनी टेस्ट लग रही है ज़बरदस्त, ऐसी बहुत ही मज़ा आ रहा है।
ये देखो, इसको चुरून भाकरी ऐसा मराठी में बोलते हैं। <laughs> किसी मतलब शर्माने की जरूरत ही नहीं है, <laughs> कोई देखने वाला नहीं, कोई कुछ बोलने वाला नहीं है। हा?
एक नंबर,
<laughs> चुरून भाकरी ऐसा बोलते हैं इसको।
अस्सल गावचं जेवण।
<laughs> अभी ये देखिए चावल, इसको इंद्रायणी चावल बोलते हैं। ये घरगुती चावल है। इसका स्मेल भी बहुत ज़बरदस्त आता है और टेस्ट तो पूछे मत। दोस्तों पूरा एक घंटा वेट किया है हम लोगों ने, पूरा एक घंटा खाएंगे, छोड़ेंगे नहीं। <laughs> इधर फोन पे है मगर देखो थोड़ा भी रेंज नहीं है। दो कार्ड है, एयरटेल वोडाफोन। <laughs> क्या करेंगे फोन पे रख के। <laughs> दोस्तों अभी देखो ये ओनर है, मराठीत सांगतील, काय प्रॉब्लेम नाही। तुझं नाव काय आहे?
माझं नाव रोशन पार्टे. रोशन पार्टे.
हा, म्हणजे हा ये ओनर ही आहे। आता ते इथं कसं कसं म्हणजे काय खासियत आहे सांग।
आपली थाळी सिस्टीम असते, चिकन थाळी आणि मटन थाळी. घरगुती पद्धतीचं जेवण असतं.
हां
चुलीवरची भाकरी, ज्वारी आणि बाजरीची भाकरी. थाळीमध्ये इंद्रायणी राईस येतो.
हां
चिकन थाळी 150 रुपये आणि मटन थाळी 250 रुपये. थाळीमध्ये आळणी पाणी, तिखट रस्सा आणि सुकं फ्राय येतं.
हां,
त्यामध्ये भाकरी, भात, रस्सा, पोटभर किती पण जेवण करायचं.
अरे वा, जबरदस्त। आणि चुलीवर बनतंय ते एकदम मस्त आहे ते, म्हणजे आम्हाला जरा आकर्षण वाटतं चुलीवरचं खाणं खायला, बरोबर ना?
Thank you sir. Thank you, thank you.
<laughs> Welcome, चला thank you, चल बाय। दोस्तों बहुत ही मज़ा आया खाना खाने के लिए। अभी ये देखो हम लोग नीरा नदी के पास आए हैं, बाजू में ही नीरा नदी है। बहुत ही सुंदर ऐसा नज़ारा है। दोस्तों अभी हम लोग ये आपटी में आए हैं, तो ये जो दुर्गा माता होटल है, इधर का खाना खा के बहुत ही मज़ा आया। I hope आपने भी एंजॉय किया रहेगा। कभी आपको टाइम मिलेगा तो यहाँ पे विजिट कीजिए, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ खाना ही नहीं है, ब्यूटीफुल सीनरी भी है। ये मैं आपको पहले ही बोला था। तो ये हमारा जो वीडियो है आपको अच्छा लगा रहेगा तो इसको लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे वीडियो शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks, bye.